जय हिंद। इस वीडियो में लोग Asian paints कंपनी के बारे में बात करेंगे। Asian paints का शेयर लगातार दो माह से नीचे की तरफ धड़ाम हो रहा है, लेकिन इधर पिछले कुछ दिनों से इसका शेयर प्राइस डायरेक्ट नीचे की तरफ गिर रहा है। आखिर इसका कारण क्या है, इस वीडियो में हम लोग इस पर बात करेंगे और ये जानने का प्रयास करेंगे कि शेयर प्राइस ऊपर की तरफ उठना कब से शुरू होगा। आइए बिना किसी देरी के डायरेक्ट बोर्ड पर चलते हैं, सारी बातें हम लोग वहीं समझेंगे और शुरुआत करेंगे एकदम शुरू से। सबसे पहले जान लीजिए जो कंपनी है ये लार्जेस्ट पेंट मैन्युफैक्चरर कंपनी है, पेंट बनाने का काम करती है, जिससे आपके घरों का पुताई होता है, पेंट होता है और यह पंद्रह देशों में इसका व्यापार होता है, इंक्लूडिंग भारत। भारत सहित पंद्रह देशों में कंपनी अपना काम धंधा करती है। समझेंगे मार्केट कैप है दो लाख तिरसठ हज़ार करोड़। मार्केट कैप से लिहाज से आपको यह अंदाजा लग कंपनी काफ़ी बड़ी है, लार्ज कैप कंपनी है और शेयर प्राइस है सत्ताईस सौ चौवालीस रुपये। देखिए कल जब मार्केट क्लोज हुआ तो यहाँ पर इसका क्लोजिंग हुआ था और वही इस शेयर प्राइस यहाँ लिखा हुआ है। हाई लगा चुका है पैंतीस सौ नब्बे रुपये का। कंपनी का शेयर प्राइस अधिकतम तीन हज़ार पाँच सौ नब्बे रुपये के आसपास तक गया और ये हाई जो है सात जनवरी का, इसी साल सात जनवरी को हाई लगाया था। उसके बाद से आप ग्राफ में देखेंगे तो शेयर के प्राइस लगता है नीचे की तरफ गिर रहा है, हालांकि बीच बीच में संभला भी, लेकिन डायरेक्ट ज़्यादातर नीचे की तरफ ही रहा। और इधर कुछ दिनों से देखेंगे कैसे डायरेक्ट नीचे की तरफ शेयर प्राइस लुढ़क रहा है। समझिए एक सप्ताह में ग्यारह पॉइंट तीन नौ प्रतिशत टूट चुका और एक माह में देखेंगे तो पंद्रह प्रतिशत तक लगभग टूट चुका है। अब आइए कारण की बात करते हैं, किस कारण से आखिर शेयर प्राइस इतना टूट रहा है। सबसे जो पहला कारण है रसिया यूक्रेन वार, यह तो आपको पता है, लेकिन इस वार का इसके शेयर प्राइस पर क्या इफेक्ट पड़ता है मैं आपको बता दूं, डायरेक्ट इफेक्ट पड़ रहा है। समझेंगे रसिया यूक्रेन वार के चलते क्रूड ऑयल का प्राइस काफ़ी बढ़ गया है। क्रूड ऑयल अभी एक सौ सोलह डॉलर प्रति बैरल के हिसाब से चल रहा है, ये ऑल टाइम हाई है। इतना प्राइस हाई क्रूड ऑयल का इसके पहले कभी नहीं गया था। और आपको पता है पेंट बनाने में पचपन परसेंट जो रॉ मटेरियल का यूज किया जाता है वो होता है क्रूड ऑयल। अब समझिए क्रूड ऑयल कंपनियां खरीदती हैं, अब Asian paints तो क्रूड ऑयल तो बनाती नहीं, वो खरीद के लाती है। और जब Asian paints मतलब कंपनी अपना पेंट बनाती है, वो पेंट जब सेल करती है तो सेलिंग प्राइस अभी भी कांस्टेंट रखा गया। पहले जितना पेंट मिलता था पेंट अभी भी उतना ही मिल रहा है, लेकिन पेंट बनाने का खर्चा बढ़ गया है। और अगर कंपनी अपना सेलिंग प्राइस नहीं बढ़ाती है तो कंपनी का मार्जिन नहीं बढ़ेगा और मार्जिन नहीं बढ़ने के चलते शेयर प्राइस नीचे की तरफ लुढ़क रहा है। तो यही कारण है। अब समझिए कंपनियां रूस यूक्रेन का लड़ाई हो रहा है रूस और यूक्रेन में, उसके चलते भारत का सामान बढ़ जाए यह भी सही नहीं है। हालांकि कंपनियां तब तक कोशिश करेंगी जब तक ज़्यादा नुकसान नहीं हो, लेकिन सेलिंग प्राइस नहीं बढ़ने से कंपनी को फिलहाल नुकसान हो रहा है, यह तो स्पष्ट दिख रहा है। और कैसे नुकसान नहीं होगा, आपका मटेरियल बनाने का कॉस्ट बढ़ गया है लेकिन उसको जो बेचने का आपका प्राइस रखा गया वो अभी तक नहीं बढ़ा, तो नुकसान होना स्वाभाविक है। अब समझिए ये तो मोटा मोटी आप बात समझ गए। एक और इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, इसके जो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे अभय वकील, वकील नाम में लगा है, रियल में वकील नहीं, इसके नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर थे अब नहीं रहे। इनकी बेटी ने इनकी जगह पर जो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का पोस्ट होता है वो संभाला, जिनका नाम है नेहाल वकील। नेहाल वकील उन्नीस सौ निन्यानवे से इस कंपनी से जुड़ी हुई है। पहले यह फाइनेंस और रेवेन्यू सेक्टर संभालती थी, काफ़ी अच्छे से संभाली है इतने सालों में, लेकिन अब वो नॉन एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बन गई है इस कंपनी के। देखिए शेयर प्राइस जो नीचे की तरफ गिर रहा है तत्कालिक कारण है, कंपनी ठीक है, फंडामेंटल ठीक है, आने वाले समय में अगर शेयर प्राइस ऊपर जाएगा, अभी मौका है, अगर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो तो बेशक कर सकते हैं, बाकी कंपनी में कोई दिक्कत नहीं है, यह तत्कालिक कारण है जिसके चलते शेयर प्राइस नीचे जा रहा है। उम्मीद करता हूँ वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा। मन में कोई सवाल है तो मुझसे पूछिए, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।